अंकित मेरे बारे में क्या सोचता है? मुझे कैसे पता चलेगा? पता चल सकता है ये लो जादू इहार और से पहन लो एई अंकित अरे जिपकरी कहां से आ गई? मैं तो सुईटी का इंतिजार कर रहा हूँ क्या मेरे बारे में ये ऐसा सुषता है और ये सुईटी का इंतिजार कर रहा हे अंकित आज के बाद मुसे बात करने के कोशिस मत करना अरे क्या हुआ सुनो तो मम्मी क्या हुआ अब इससे बताऊं कि इसके पापा के जाने के बाद मैं अकेली हो गई और मुझे किसी और से प्यार हो गया तो क्या हो ममी आप उससे साधी कर लो क्या तूने तो मेरी मन की बात कह दी अरे रूबी बटी पार्टी में नहीं चलना है उसे कैसे बताऊं कि मेरे पास पुराने ही कपड़े है अच्छा ये बात है अच्छा सुन मेरे पास कुछ नए कपड़े है तू पहनेगी हाँ क्यों नहीं यार जल्दी से एटेम से पैसे निकाती अरे ये सब जल्दी जाए यहां से मुझे जल्दी से चोरी करना है क्या ये आदमी चोरी करने के लिए आया है हेई तुम एटेम के पैसे चोरी करने के लिए आया हो ना अहां तुम किसी को बताना मत मैं तुम्हें आद ये पैसे दे दूँगा ठीक है ये और उतना खुश क्यों है ये चादी का पायल और सोने का कंगन लेके आज में बहुत खुश हूँ अच्छा हे आँटी एक कंगन मुझे दे दीजे परना मैं आपके पीछे चोर को भेज दूँगी ठीक है बेटा ये लो गुड मॉनिंग मैं अच्छा बच्चो रुको मैं वाशो मोग कर आती हूँ आज इन सभी बच्चो को में मारूंगी जितने लोग होमक नेक करे होंगे क्या ये हमें मारेंगे मैंने वाशो में बन करके आती हूँ ये लड़कर इतना परशान क्यों दिख रहा है देखती हूँ अरे मेरा पांसो का नोट यही कही गिर गया कहां खोज हूँ ये बात है फिर तो मैं ही इसका नोट खोज कर रख लेती हूँ मैं सबकी मन की बात जान जाती हूँ क्योंना मैं इसका फाइदा उठाऊ आओ आओ जिसे अपना भविष्ट जाना है मेरे पास आओ सिब एक हजार रुपय में अपना भविष्ट जानू आओ मेरे पास आओ हाँ हाँ ये लिजी एक हजार रुपय मैं भी अपना भविष्ट जानना है अच्छा ये सोच रहा है आप जल्दी ही कड़ोपती बन जाएगे क्या सच में अरे वाह, यहां तो हर जगा मेरा ही बैना लगा हुआ है और हर जगा कोश्टर भी मेरा ही छप रहा है मैं तो फेमास हो गई भविश बताने वाली लड़की के नाम से एए वर्सा, मुझे तुमसे कुछ कहना है क्या कहना चाहता है, देखती हूँ अरे यह तो मैं इसे परपोच करके रहूंगा ओजनो, यह मुझे परपोच करने वाला अच्छा, मुझे कुछ काम याद आ गया, मैं भी आती हूँ अरे सुनो तो अरे यह तो वही आदमी है, जो बैंक में काम करता है कई में ताला लगाना तो नहीं भूल गया एक बार फिर से चक करके आता हूँ क्या, यह बैंक में ताला लगाना भूल गया मैं चोड़ी करके आती हूँ सारे पैसे इतने सारे पैसे, बैंक के सारे पैसे मैं चोड़ी करके रख लेती हूँ अंदर कौन है अरे ये कौन है क्या सोच रहे सुनती हूं अरे ये कौन है अंदर मैं पुलिस को फोन कर देता हूं ओ नो ये पुलिस को बताएगा तो मैं जिन्दी के बारी के लिए जेल चले जाओंगी